Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज जो मैं लेकर आई हूं आपके लिए वो है क्विक Chapter Revision, यानी कंप्लीट Chapter Revision बहुत ही कम समय में हम फटाफट कंप्लीट करेंगे। तो ये क्या है, किस क्लास का है? ये क्लास है हमारी 10th Hindi Course A, book है हमारी कृतिका भाग 2, पाठ है 1, mata ka aanchal। ये कहानी लिखी है शिवपूजन सहाय जी ने। ये कहानी है किस तरीके से एक छोटा सा बच्चा जो है वो अपने पिताजी से हमेशा हर एक काम में साथ रहता है, लेकिन जब उस पर विपत्ति आती है तो एंड में वो अपनी माँ के पास ही आता है। इसीलिए बात कहाँ पर बात की गई है माता के अंचल की, कि माता के अंचल में जितना प्रोटेक्शन होता है, मतलब जितना हम सेफ फील करते हैं उतना हम कहीं पे भी फील नहीं करते। हमें पता है कि यहाँ पर हमें किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुँचेगा, हम हमेशा सेफ रहेंगे, हमको बहुत ही ज़्यादा अच्छा महसूस होता है। तो ये कहानी खुद लेखक के बचपन की है। तारकेश्वर नाम से बच्चा है जिसे भोलानाथ बोलते हैं सभी। तो शुरू करते हैं इस कहानी को समझना और साथ ही कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले क्या दिया है, mata ka anchal नामक पाठ में लेखक माता पिता के स्नेह और शरारतों से भरे अपने बचपन को याद करता है। खुद अपने बचपन को याद कर रहे हैं कि किस तरीके से वो शरारतें करते थे, माता पिता के साथ उनका स्नेह था, सभी कुछ याद करते हुए इसको लिख रहे हैं। उनका नाम तारकेश्वर था। पिता अपने साथ ही उन्हें सुलाते, सुबह उठाते और नहलाते थे। तो पिता के साथ ही उनके सारे क्रियाकर्म होते थे। वे पूजा के समय उसे अपने पास बिठाकर शंकर जी जैसा तिलक लगाते, शंकर जी जैसा तिलक लगाते थे और खुश कर देते थे। मतलब वो जैसे शंकर जी तिलक लगाते ना त्रिपुंडा, वो उसी तरीके से तिलक लगाते थे और जब तारकेश्वर अपने आप को आईने में देखते तो वो बहुत ही खुश हो जाया करते थे। लेखक आईने में बड़े बड़े बालों के साथ अपना तिलक लगा चेहरा देखते तो पिताजी मुस्कुराने लगते और वह शर्मा जाते। अब जब तैयार हो जाते तारकेश्वर जी तो अपना चेहरा जो है वो शीशे में देखते। अब शीशे में देखते तो पिताजी खुद उनको ऐसे करके झांकने, जैसे हम शीशा देख रहे हैं, अब हमारे पीछे जो है जो अगर वो आएगा तो वो भी हमें शीशे में दिखाई देगा। तो पिताजी जब देख के मुस्कुराने लगते तो तारकेश्वर क्या होते थे, वो शर्मा जाया करते थे। पूजा के बाद पिताजी उसे कंधे पर बिठाकर गंगा में मछलियों को दाना खिलाने के लिए ले जाया, ले जाते थे और राम नाम लिखी पर्ची, पर्चियों में लिपटी आटे की गोलियां गंगा में डालकर लौटते हुए से रास्ते में पड़ने वाले पेड़ों की डालों पर झुलाते थे। तो अब क्या हुआ, पूजा हुई, घर में पूजा हुई, सब कुछ करने के बाद में नाश्ता वाश्ता करके जो है चल दिए कहाँ, मछलियों को दाना खिलाने गंगा नदी में। गंगा नदी में जो दाना खिलाते थे वो आटे की गोलियां होती थी, उसके अंदर राम नाम की पर्चियां हुआ करती थी। मतलब राम राम लिखा हुआ पर्ची होती थी छोटी छोटी, जिसके जिसे आटे के अंदर रख के छोटी छोटी गोलियां बना दी जाती थी और वो जाकर गंगा नदी में मछलियों को खिला दी जाती थी।
अब जो है ये करने के बाद में जब पिताजी वहाँ गंगा नदी से लौटते तो रास्ते में जो पेड़े पेड़ पड़ते थे ना, उस पर अपने बेटे को झूले की तरह झुलाया करते थे। भाई पहले जगह जगह ऐसे झूले थोड़ी ना होते जैसे आजकल हम लोग की सोसाइटीज़ में हर जगह पे आप पार्क में देखेंगे झूला लगा, तो पहले ये सब चीज़ गाँव वगैरह में तो ये सब चीज़ें नहीं होती थी। तो अब क्या करा भाई, पेड़ की डालें ही झूला बन जाती थी, उसी में झूला झूला करते थे। फिर घर आकर जब वे उसे अपने साथ खाना खिलाते तो माँ को कौर छोटे लगते थे। अब क्या होता था भाई, जब घर में आ जाते, घर में आ गए, घर में आकर वो छोटे छोटे कौर जो है, खाना खाने की बारी आई, दोपहर हो जाती थी, खाना खा रहे, खाना खाते समय वो पिताजी जो हैं वो तारकेश्वर को खाना खिला रहे हैं, तो माँ को लगता था इतने छोटे छोटे कौर खिला रहे हैं, तो माँ तो बड़े बड़े कौर खिलाए भाई बेटा ज़्यादा खा सके। तो कभी कहती थी खाएगा बड़े बड़े कौर तभी तो मिलेगा दुनिया में ठौर, ऐसे बोलते हैं ना भाई। आप लोगों के यहाँ भी अलग अलग, सबके यहाँ अलग अलग तरीके से बोला जाता है और माएँ पूरी तरीके से कोशिश करती हैं कि बच्चा खूब अच्छे से ज़्यादा सा खा ले, तो यही तारकेश्वर की माँ भी करती थी। वे पक्षियों के नाम से निवाले कौर बनाकर जब उनके उड़ने का डर बताती तो वह उन्हें उड़ने से पहले ही खा लेता था। अब क्या होता था, अब प्लेट में रखा है, प्लेट में कौर बनाया, कई सारे, मान लीजिए चार कौर बने तो चार कौरों के नाम अलग अलग पक्षी दे देते, तोता, कोयल, गौरैया, ठीक है, और कबूतर, इस तरीके से नाम दे दिए सब पक्षियों के। अब वो कहते थे खाओ नहीं तो उड़ जाएगा, ये आया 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 उड़ा उड़ा, और बच्चा वो तारकेश्वर कहते थे उसको उड़ने से पहले ही अपने मुंह में रख लेते थे। तो बच्चों को हमेशा बोलते हैं ना, खे, खेल करते करते खिला दो तो अच्छे से अच्छे से खा लेते हैं, तो उनकी माँ भी उन्हें खेल करते करते अच्छे से खाना खिला दिया करती थी। फिर उसके बाद क्या होता था, खाना खाकर बाहर जाते हुए माँ उसे झपट कर पकड़ लेती थी ये और रोते रहने के बाद भी बालों में तेल डालकर कंघी कर देती, कुर्ता टोपी पहनाकर चोटी में फूलदार लट्टू वो लगा देती थी। बुरी नज़र से बचने के लिए काजल की बिंदी लगाती और पिता के पास छोड़ देती थी। वहां खड़े अपने मित्रों को देख वह रोना भूलकर खेलना। अब क्या होता था, अब खाना खा लिया तो बच्चा तुरंत जो है बाहर खेलने के लिए जाएगा, तो क्या करती माँ जल्दी से पकड़ लेती थी। अब भोलानाथ के बाल बड़े बड़े थे तो वो क्या करती थी, उनके बालों में खूब अच्छे से तेल लगाती, चोटी बनाती और चोटी लगा के उसके नीचे एक छोटा सा लट्टू लटका देती, वो चोटी बना के छोटा सा लट्टू लटका देती और नजर ना लगे इसके लिए काला टीका लगा देती थी खूब करके तैयार। अब इन सब करने के चक्कर में भोलानाथ रोने लगते थे। अब रोने में क्या होता था, अब पिताजी लेके गए बाहर, तो बाहर बच्चों को जब वो खेलता देखते थे, अपने सभी फ्रेंड्स को खेलता देखते थे, तो वो रोना भूल के अपने फ्रेंड्स के साथ खेलने में लग जाएगा। कोई भी बच्चा रो रहा होगा, अगर रो रहा होगा, अगर वो अपने फ्रेंड्स को देख खेलते हुए देखेगा ना, तो वो तुरंत रोना भूल जाता है और तुरंत खेलने में लग जाता है।
पिताजी उसको बहुत लाड करते थे। वे कभी उस उनके हाथों का चुम्मा लेते, कभी दाढ़ी मूछ गड़ाते, कुश्ती खेलते और बार बार हार जाते। घर के सामने ही खेले जाने वाले मिठाई की दुकान के खेल में दो चार गोरखपुरिये पैसे देकर शामिल हो जाते थे। अब क्या हुआ था, पिताजी उनको बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, इतना ज़्यादा कि हर कहते ना बच्चा ऐसे करके खूब प्यार करना, दाढ़ी खूब अच्छे से गड़ा देना बेटे के, तो जैसे नहीं बच्चे चिढ़ जाते हैं, तो इस तरीके से लाड प्यार किया करते थे। अब बच्चे जरा तरह तरह का खेल खेलते थे, तो एक खेल क्या खेलते थे, घर के सामने मिठाई की दुकान लगा लेते थे। पत्ते हों, टूटी दियाली हो, कुछ भी हो, उन सबसे मिठाइयाँ बना लेते थे। अब ये सब बच्चे मिलके खेलते थे। एक दुकानदार बन गया, बाकी सब बच्चे मिठाई खरीदने वाले बन गए। अब वहां पर आते हैं, वहां पर गेम गेम चल रहा है, इतने में पिताजी आ जाते हैं। अब पिताजी सच के गोरखपुरिया पैसे दे के, गोरखपुरिया पैसे का मतलब छोटे छोटे टुकड़े टाइप के रहते हैं वहां पर, तो उनको पैसे देते और कहते कि भाई मुझे मिठाई दे दो। तो इस तरीके से पिताजी भी खेल में शामिल हो जाया करते थे। ये तो मिठाई का गेम हुआ। दूसरा क्या था, घरौंदे के खेल में खाने वालों की पंक्तियों में आखिरी से चुपके से बैठ जाने पर जब लोगों को खाने से पहले ही उठा दिया जाता तो वह पूछते कि भोजन फिर कब मिलेगा। अब क्या होता था कि अब पंगत लगी है कि हाँ भाई मंदिर के बाहर खाना बट रहा है, सब हो रहा है, तो सब पंगत में बैठ गए। तो जब सारे बच्चे बैठते थे तो आखिरी पंगत में जाकर पिताजी बैठ जाया करते थे। अब पिताजी बैठ गए तो सब शर्मा जाते थे, सब उठ जाते थे बगैर खाए, मतलब वो खेल वहीं खत्म हो जाता था। तो अब पिताजी क्या पूछते, भाई खाना कब मिलेगा, हमको भी तो खाना चाहिए। तो इस तरीके से बच्चों के साथ वो खेल में शामिल होते थे। अब दूसरा गेम क्या था, ये दो गेम हो गए भाई। तीसरा गेम क्या था, बारात के खेल में दुल्हन की विदाई होती तो चूहेदानी की पालकी में पिता दुल्हन के मुख को कपड़ा हटाकर देखते और बच्चों को हंसाते। अब क्या होता था, तीसरा गेम होता था बारात की, मतलब वही बारात निकल रही है, तो बारात निकलती थी तो डोली बनाई जाती थी, तो जो चूहेदानी होती ना जिसमें चूहा पकड़ा जाता है, तो उसको पालकी बनाई जाती थी और उसके अंदर दुल्हन बैठाई जाती थी, दुल्हन गुड्डा गुड़िया की, तो उसको घूंघट में रखा जाता था। अब जब पालकी लेके दुल्हन की विदाई हो रही है तो पिताजी क्या करते थे, धीरे से दुल्हन का घूंघट हटाया करते थे। तो वो देख के सब बच्चे बड़े हंसते कि भाई पिताजी भी शामिल हो रहे हैं। तो तीसरा गेम हो गया। अब चौथा गेम क्या था, खेती के खेल में फसल आने पर पूछते कि खेती कैसी रही। अब जब खेती का होता था, जैसे भाई वहां पे तो गांव था, सभी लोग खेती वेती करते थे, तो भाई एक किसान बन गए, दो तीन किसान बन गए, अपनी खेती काट रहे हैं, सब कर रहे हैं, ये सब का खेल हुआ करता था। तो उस खेती का खेल हो रहा होता था, तब ये पूछते थे कि भाई आपकी खेती कैसी हुई, इस तरीके से पूछते थे। लेखक मित्रों के साथ आसपास के छोटे मोटे सामान को जुटाकर इतनी रुचि से खेलता कि उन खेलों को देखकर सभी खुश हो जाते थे। मतलब बच्चे होते हैं ना कि जो सामान मिला उसी से खेलना शुरू करते, तो यही होता था। आसपास जो टूटी डलिया है, दिए हैं, टूटे पत्ते हैं, इन सभी को वो खेल बना, लकड़ी का डंडा है, कुछ, उन सभी को वो खेल का सामान बनाकर खेला करते थे।
तिवारी के नाम नाम के जान पहचान वाले एक बूढ़े का मजाक उड़ाना और आंधी आने पर लोकगीत गाना लेखक व उनके मित्रों की आदत बन गई थी। तो तिवारी नाम के एक बूढ़ा व्यक्ति था जिनकी मजाक वो बहुत उड़ाया करते थे और आज उसमें आप कहानी में देखेंगे तो बहुत तरह के लोकगीतों का भी जो है विवरण किया गया है उसमें। तो हर जगह हर एक उस पर कोई एक लोकगीत गाया गया है। तो आंधी आने पर भी है, खेलने पर भी है, खाना खिलाने पर भी है, बहुत तरीके के लोकगीत हैं, तो वो भी गाना गाया करते थे। एक बार तिवारी का मजाक उड़ाने पर अध्यापक ने लेखक की खूब पिटाई की। पिता ने बचाव कर उन्हें सांत्वना दी। तो एक बार क्या है, तिवारी का मजाक उड़ाया, तिवारी जी पहुंच गए अध्यापक जी के पास। अब अध्यापक जब ये भोलानाथ क्लास पहुंचे तो इनकी खूब पिटाई हुई। अब पिटाई से पिताजी बीच में आए, उनको बचाया, साथ में भाई रोने लगे भोलानाथ, तो उनको पिताजी ने बचा भी लिया कि नहीं भाई छोड़ दीजिए, अब बच्चा है, ये है वो है करके छुड़ा लिया और साथ में भोलानाथ को सांत्वना दी, ठीक है लेकिन ऐसा नहीं करना, ये सब करना, जैसे पिताजी लोग समझाते हैं वैसे समझाया। पिता द्वारा घर ले आते समय मित्रों से मिलने पर वह सब भूल गया और खेतों में चिड़ियों को पकड़ने की कोशिश करने लगा। अब रोते रोते भाई अध्यापक स्कूल से घर आ रहे थे, रास्ते में देखा तो इनके मित्र सब खेल रहे थे, फिर से रोना भूल गए और फिर से अपने मित्रों के साथ लग गए। खेतों में आके चिड़िया बैठती तो वो दौड़ के चिड़िया पकड़ने की कोशिश करते, ये सब खेल वो खेलने लगे। चिड़ियों के उड़ जाने पर जब एक टीले पर आगे बढ़कर चूहे के बिल में उसने आसपास का भरा पानी डाला तो उसमें से एक सांप निकल आया। अब क्या हुआ, चिड़ियों का खेल खेल ही रहे थे तो एक टीले में देखा कि एक बिल बना हुआ है, तो उन्हें लगा बिल चूहे का बिल है, भाई सांप किस में रहता है, चूहे के बिल में ही रहता है जाके। तो जब उन्होंने बिल देखा तो आसपास थोड़ा पानी भरा था कि भाई हम पानी डालेंगे, जब बच्चे होते हैं ना पानी शरारती बच्चे, भाई पानी डालेंगे तो चूहा निकल कर बाहर आएगा। तो उन्होंने आसपास जो पानी इकट्ठा था वो भर भर के भर भर के सब बच्चों ने चूहे के बिल में डालना शुरू कर दिया, मगर उसके अंदर चूहे की जगह सांप निकला। अब जब सांप निकल आया, डर के मारे लुढ़क कर गिरते पड़ते हुए लेखक लहूलुहान स्थिति में जब घर पहुंचा तो सामने पिताजी बैठे थे। अब जब सांप देखा, सांप के सब बच्चों की हालत बुरी, सब भागते पड़ते गिरते, कहीं चाड़ी कहीं कांटे झाड़ियां लग रही हैं, नुच रहा है, कपड़े फट गए, गिर जा रहे हैं, मतलब डर एक होता है ना सांप को देख के डर, उस डर से उन्होंने जो खेत से भागना शुरू किया तो गिरते पड़ते उन्हें काफी चोट आ गई थी। घर पहुंचते पहुंचते लहूलुहान की जगह से खून खून निकलने लगा था। करते हुए जब घर पहुंचे तो देखा सामने पिताजी बैठे हुए थे। पिताजी के साथ सा, सदा अधिक समय बिताने के बाद भी उसे अंदर जाकर मां से चिपटने की सुरक्षा महसूस हुई। पूरा दिन वो पिताजी के साथ बिताते थे, सब कुछ करते थे, सामने पिताजी बैठे थे, घबराया था, डरा हुआ बच्चा था, इतनी चोट लगी थी, सब कुछ था, लेकिन वो पिताजी के पास ना आके सीधे अंदर गया और माँ के आंचल में छिप गया।
पूरा दिन पिताजी के साथ रहने के बाद भी उसे अपने पिता के साथ उतनी सुरक्षा महसूस नहीं हुई जितना उसे सुरक्षा अपने माँ के आंचल में मिल रही। तो माँ से जाके वो चिपक जाता है। माँ ने घबराते हुए भी आंचल से उसकी धूल साफ की और हल्दी लगाई। लेखक को तब माँ की ममता और पिता के प्रेम से बढ़कर लगी। तो अब क्या हुआ, जब माँ भी भाई बच्चे को इतना लहूलुहान देखेगी तो वो भी डर जाएगी। जल्दी जल्दी उनके जितने भी मिट्टी धूल लगी थी फटाफट अपनी साड़ी के आंचल से सारी मिट्टी धूल साफ करी, उसके चोटों पे हल्दी लगाई ताकि जल्दी सही हो जाए। तब पिता लेखक को हमारे एहसास हुआ कि पिता का प्रेम से कहीं बढ़कर माता का प्रेम होता है, क्योंकि वो प्रेम तो है लेकिन उसके साथ साथ हमें उसमें सुरक्षा भी महसूस होती है, उनमें उनकी सुरक्षा भी महसूस होती। तो इसलिए वो वहाँ पर चीज़ों को ऐसे समझ पाए। जब उनके जीवन की ऐसी घटना घटी, पिता के प्रेम और माँ के प्रेम में क्या फ़र्क होती है, क्या चीज़ें होती हैं, ये इस कहानी के माध्यम से हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझा। चलिए अब पाठ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को देखते हैं हम। लेखक के पिताजी लेखक को पूजा में अपने साथ क्यों बैठाते थे, क्या कारण था उन्हें अपने साथ बैठाते थे? भोलानाथ को पूजा में बैठाने के निम्न कारण हो सकते हैं। देखिए कारण पाठ में नहीं दिए हैं, मगर आपसे पूछा जा रहा है तो और क्या-क्या कारण हो सकते हैं। भोलानाथ से अधिक प्यार करते थे इसलिए अपने साथ पूजा में बैठाते थे। लेखक के पिताजी धार्मिक प्रवृत्ति के थे, उनकी यही इच्छा रही होगी कि भोलानाथ भी धार्मिक प्रवृत्ति का बने। कि मतलब होता है ना कि हम ये चीज़ कर लेते हैं, हमारे यहाँ सब चीज़ धर्म पूजा पाठ हर चीज़ समय से किया जाता है, तो हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे भी वो चीज़ धर्म कर्म बहुत ही समय से करें। शिशु भोलानाथ पर ईश्वर की कृपा बरसती रहे और साथ में इसलिए भी सोचते होंगे कि अगर वो हमारे साथ पूजा करेगा तो भगवान का आशीर्वाद उन पर बना रहेगा। इसके अलावा अगर आप और भी कारण कुछ सोचते हैं तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये आपसे पूछा जा रहा है तो ये आप अपनी सोच के हिसाब से लिखेंगे। अब है क्वेश्चन नंबर टू, क्या दिया है? शिशु का नाम भोलानाथ कैसे पड़ा? अब उनका नाम तो एक्चुअली में क्या था, तारकेश्वर। अब उनका नाम भोलानाथ पड़ा क्यों होगा, इसका क्या कारण था? शिशु का मूल नाम तारकेश्वर नाथ था। तारकेश्वर के पिता स्वयं भोलानाथ अर्थात शिव के भक्त थे। अपने समीप बैठाकर शिशु के माथे पर भभूत लगाकर त्रिपुंडाकार में तिलक लगाना, तिलक लगाकर लंबी जटाओं वाले शिशु से कहने लग, लगते कि बन गया भोलानाथ। फिर तारकेश्वर नाथ कहकर धीरे धीरे उसे भोलानाथ कहकर पुकारने लगे और फिर नाम हो गया भोलानाथ। जैसे शिव जी होते हैं, शिव जी के बड़े बड़े बाल होते हैं ना, बाल होते हैं, फिर उन पे त्रिपुंडा ऐसे करके ऐसे तीन लाइनों से फिर ऐसे करके तिलक बनता है, तो वो क्या कहता है, त्रिपुंड त्रिपुंडा तिलक लगाता है, भस्म का तिलक लगाते हैं वो। तो जब इस तरीके से तैयार हो जाते होंगे तब वो उनको क्या, उनको शिव की छाया लगती होगी, क्योंकि वो शिव जी के भक्त थे। तो इसीलिए धीरे धीरे वो अपने बेटे को कहते होंगे भोलानाथ भोलानाथ, तो तारकेश्वर का नाम धीरे धीरे भोलानाथ पड़ गया होगा।
प्रश्न संख्या तीन है, भोलानाथ पूजा पाठ में पिताजी के पास बैठा क्या करता रहता था? अब पिताजी तो पूजा कर रहे हैं, तो भोलानाथ क्या करते होंगे अगर पूजा में बैठ जाते होंगे? तो क्या दिया, पिताजी पूजा पाठ करते, रामायण का पाठ करते और उनकी बगल में बैठा भोलानाथ आईने में मुंह निहारा करता था। पिताजी जब भोलानाथ की ओर देखने लगते तो शिशु भोलानाथ लजाकर और कुछ मुस्कुराकर आईना नीचे रख देता। ऐसा करने में पिताजी मुस्कुरा पड़ते। तो जो जो चीजें थी कि भाई पूजा करते थे तो भाई वो भोलानाथ के स्वरूप में आ जाते थे, पिताजी सब कर देते थे। अब अपने रूप को देखने के लिए तारकेश्वर क्या करते थे, अपने चेहरे को आईने में देखते थे और पिताजी भी उनको आईने में ऐसे निहारते थे। तो जब वो शर्मा जाते थे तो मिरर को यानी कि दर्पण को वो नीचे रख दिया करते थे। प्रश्न संख्या चार है, क्या आप दिया है, भोलानाथ के पिताजी की पूजा के कौन कौन से अंग थे? तो यानी कि भोलानाथ के जो पिताजी थे जो पूजा किया करते थे उनकी पूजा के अंग कौन कौन से, किस तरीके से वो करते थे, चलिए देखते हैं। भोलानाथ के पिताजी के पूजा के चार अंग थे। पहला, भगवान शंकर की विधिवत पूजा करना। सुबह सुबह वो भगवान शंकर की जो पूरी विधिवत पूजा होती थी उसको करते थे। नंबर टू कैसे करते थे, रामायण का पाठ करते थे, मतलब दूसरे उसमें स्टॉल में वो रामायण का पाठ करते थे। फिर राम नाम बही पर राम नाम लिखना था, तो एक बही थी, एक कॉपी होती है, उस पर राम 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 पूरी पेज क्या एक दो पन्ने धीरे धीरे ऐसे लिखते हुए पूरी कॉपी भरनी होती थी। तो इसको बोलते हैं रामनामा बही, उस पर बैठ के राम का नाम लिखा करते थे। फिर तीसरा, इसके अतिरिक्त छोटे छोटे कागज पे राम नाम लिखकर उन कागजों को आटे की गोलियों में लपेटकर उन गोलियों को गंगा में फेंककर मछलियों को खिलाना होता था। फिर उसके बाद क्या करते थे, वो छोटी छोटी पर्चियों पे राम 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 करके नाम लिख, बहुत सारी पर्चियां बना लेते थे। फिर उन्हें आटे की गोलियों में भरा करते थे, उनकी गोलियां बना ली। गोलियां बनाने के बाद फिर कहाँ जाते थे, नदी पे जाते थे, गंगा नदी पे जाते थे और वहां पे उन गोलियों को मछलियों को खिलाया करते थे। तो ये पूरा दिन में चार भागों में वो पूजा किया करते थे। पहले शिव जी की पूजा करते थे, फिर रामायण का पाठ करते थे, फिर उसके बाद में रामनामा बही लिखते थे और फिर राम नाम की पर्चियां बना के मछलियों को आटे की गोलियां खिलाने के लिए जाया करते थे। तो ये चार उनके विधिवत पूजा के अंग थे। तो यहाँ पर हमने इस पार्ट का जल्दी से पूरा कंप्लीट Chapter Revision जल्दी जल्दी कर लिया, क्योंकि हम पहले इसको डिटेल एक्सप्लेनेशन अच्छे से पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं, तो इस चैप्टर को फटाफट रिवाइज करना हमारे लिए ज़रूरी था। तो हमने इस तरीके से ये पूरा चैप्टर समझ लिया। लेकिन इस चैप्टर के जो कंप्लीट Revision है, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उन्हें ज़रूर देखिएगा, क्योंकि पहले पूरी तरीके से पढ़ना ज़रूरी है। कंप्लीट एक्सप्लेनेशन और प्लस ncert सॉल्यूशंस पहले से आपके लिए अवेलेबल है हमारे चैनल पे।
अब बात है one shot revision. One shot revision सिर्फ आपके लिए हिंदी में ही नहीं आ रहे हैं, सभी सब्जेक्ट्स में आ रहे हैं। तो ये आपको मिलेंगे कहाँ पर? इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर One Shot Revision करके बना हुआ है। तो आप जैसे इसको क्लिक करेंगे आपके सामने जितनी भी क्लासेस में One Shot Revision अवेलेबल है वो आपके सामने होगा, 9, 10th, 11th, 12th। तो आप ही class 10th में class 10th यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है आप सब्जेक्ट क्लिक करेंगे, अंदर बुक्स होंगी, जो भी अगर एक दो बुक्स चलती हैं वो होंगी, उनके चैप्टर्स होंगे, आप क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट करिए, अपने सारे चैप्टर्स को एक एक करके रिवाइज करिए जो भी आपके एग्जाम में आने वाले हैं। आपका Revision जब हो जाए तो आप अपने एग्जाम्स बहुत अच्छे से दीजिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.